आपके साथ मैं हूँ और आपकी जो क्लासेस हमारे कंप्यूटर सेक्षन के अंदर की जो बात करें अगर सर हम लोग तो उसमें आप तेख रहे हो कि आज की डिट में कोई भी ऑग्राइशन ऐसा नहीं है वह ऑनलाइन हो या आफ लाइन हो जो आपको कंप्यूटर की स्पेसल कलास देता हो वाई banking की बात करें बैंकिंग के एक्जाम की करें इन्सोरेंस के पेपर में आपका कंप्यूटर का जो सेक्षन है वो बहुत से लोग इससे सक्राइड नहीं है कि कितना आता है कितना नहीं आता झाल कॉमसिकते bunlar पोस्ता बच्चे कहते हैं कि सर अलर्वी में vrijड आता है कुछ कमाता है राइट शाल बड़ी केंफूरें की और कुछ बच्चे यह विए जो नहीं पता दूसरा को यवे फ्रेंड कहता है उसे की ऊसमें ना computer नहीं आता और उसमें प्रेंग आता है, तो बच्चे कई वार ऐसा ही हो जाते हैं कि किसी फ्रेंड की बाद को लेते हैं और फिर उसको नहीं पढते हैं, तो ऐसी गल्ती नहीं करना है, ठीक है, आपको यहां पर बूलकु किस थरीके के आते हैं किस तरीके के नहीं आते हैं और किस एक्जाम में किस आता है किस नहीं आते है यह जनना बहुत जरूरी है स्थीधसा है जब बंक इमा डंटेसा है कोई बच्चा ऐसा थीया पर यहां पड़ तए कश्डेंड करता है bye如果 मेरे को किसलिका कोई concept नहीं है बच्चा यह चाथा है किसना मुझे बैंकर बनने के लिए पर सर मुझे आइपस पर नहीं हो जाए जाए बस मेरा स्लेक्षन हो जाए आज की रिडम है यह कंडिशन है बच्चे की लेकिन अब बच्चा जब पढ़ता है सर तो वहाँ पर वह मैंत इंगलिस पढ़ता है, G A पढ़ता है और कंप्यूटर का section भी पढ़ता है यह पांच section आपके exam में को मिलते हैं जिसमें आप लोगों देखते हो तीन section आपके pre mean आते हैं तो इसमें बच्चे का द्यान सब इन दो पार्ट पर ध्यान कम देते हैं यह बाई डिफॉल्ट है उनके अंदर कि हाँ इन दो पार्ट को ना हम बाद में देख लेंगे क्योंकि क्या प्रीजन है उसके भीछे कि वह मेंस में आता है लेकें सर यह बताईए आप मेरे को कि भाई मैंत और इंगलिस है यह तीन आप इस चीज को नोट कर लिएगा बाई कि सबसे ज़्यादा देने वारा सब्जेक्ट है आपको वह जर्डनल अवेइरनेस जी है जिसमें सबसे ज़्यादा बच्छे के नमबर आते हैं या आ सकते हैं अब बहुत सबस्प्च ऐसे भी होते हैं प्रिछे के नमर नहीं आते है अगर हम बात करने यहां पर IPS PO की या SBIPO की तो वहां पर cut off भी क्या होती है कम जाती है पेपर अगर easy आता है तो cut off ज़्यादा जाती है कि लेकिन लेकिन PO का पर हाड होता है तो उसकी cut off क्या होती है कम होती है इस रीजन से बच्चे को यह देखना है कि सर हमें आखिर क्या करना है कि हमारा मेंस भी क्वालिफाई हो और प्री भी क्वालिफाइड हो लेकिन मेंस क्वालिफाइड होने का मतलब यह नहीं है कि आपने 60 marks ले ले जाय तो भी नी होने वाला सर क्योंकि आपसे ऊपर 70 वाले 80 वाले मालून 90 वाले यह बच्चे भी तो है right तो सब यह बच्छे हैं आपكे लिए तो इनका स्वीसाइड आप से पहले होगा तो आपको मेंस में क्या करना है एक ऐसा score खळा करना है कि मालूनिफ़ को सेष्टी क हम यह कह सकते हैं तरीके से कि जिसमें तैयारी करने का पूरा-पूरा आपको मौका मिले कि आखिर हमें एतने ही नंबर हमें लाने हैं एक्जाम के अंदर कि जिसके वेसे पर हम लोग कंप्यूटर के सेक्शन को या फिर जीए के section में, जहां जहां पर हमें हैं, लगता है कि हाँ यार, हम यहां पर number ला सकते हैं, वो number हमारे इतनी अच्छी score कर दे हैं उन section के अंदर, जिसमें हमारा score एक ऐसे level में पहुन जाए, जहां से ऐसा नहों कि या मैं 0.5 से रह जाओं, या मैं 0.1 से रह जाओं, य क्यों नहीं, मैं या पर एक अच्छा lesson ले सकता था, ऐसा बुल्कुल feel होता है बच्चे को, कई बार बच्चे आके हमसे कहते हैं, कि सर में साथ ऐसा हुआ, और इस जिसके अंदर, आप देखें, कि math है, math में आप देखोगे सर, time अच्छा खासा मिल रहा है आपको, reasoning में time अ हो जाए को देखकर नहीं है, लेकिन सर आप देखो ना, बई 40 number का आपका GA आ रहा है, 40 lesson आ रहा है, आपको 40 marks दे रहा है GA, ठीक है, तो सर 40 में से, अगर आप 35 to 38 score करते हो, ठीक है, तो सर ये जो marks आपके लिए है, ये marks आपको कोई section नहीं दे सकता, इतना, बसमरें हैं आप, नहीं दे सकता कोई section, और कम time में देता है आपको, time भी कम लेगा, ठीक है, तो मतलब मेरे कहने का ही है, computer की हम बात करें सर, तो computer section में आप जाते हो अगर आप, तो देखो, सीधा से importancy जो है computer की वो क्या है, क्यों आखिर computer आपको पढ़ना चाहिए, मैं आपको उस point पर जिरा को इतना हलके में, या GA के section को इतना हलके में हम जो लेते हैं, वो हमें नहीं लेना है, क्योंकि paper आप आपका आने वाला है, आने वाले time में, हो सकता है, एक अपते में आपको, या दो 15 दन के अंदर, आपको RRB का भी notification मिल जाएगा, ठीक है, और RRB PO हो, या फिर RRB का clerk हो, ठीक है, उसमें आपके, कुछ section ऐसे हैं सर आपके computer के अंदर, जिसमें देखेंगे आप, गिसमें, कुछ सक्सें ऐसे हैं, जिसमें computer का reaction अलग से होता है, ठीक है, separate section होता है, जिसमें computer आपका proper दिया होगा, कि वाह यहाँ पर आपका 40 question आएंगे, ठीक है, या फिर 20 question section mention होता है जैसे आरवी का paper है आरवी की paper में क्या होता है आपको पहले से दिया होता है कि आपका यहां पर कितने number का और कितने marks का computer आपका आएगा दूसरा section है आपका जैसे में आपको reasoning plus computer का section मिलता है आपका और उसकी अंदर आपसे यह वहां पर लिखा हुआ है नोटिफिकेशन में जैसे आपको IPS का paper है SBI का paper है SbPO या फिर हम किलर की बात करें या फिर आपका IPS PO या फिर किलर की बात करें ठीक है तो यहां पर देखोगे सर आप तो यहां पर आपको complete आपको यह रेजिंग प्रस कंप्यूटर मिलेगा अब इसमें सर यहां पर यह रहता है कि वह कितने कुशन देगा इसला कंप्यूटर के यह रैपन क्रता है आपके इसक देता है आपको यहां पर जो हमने देखा और इसमें इसा होता है क्योंकि सर सब्जेक्ट को पढ़ना हमारे लिए जरूर इसली है क्योंकि रिजिनिंग प्लेस कंप्पूटर का सेक्षन लिखा हुआ है तो सर यह अगर नहीं पढ़ते हैं आप तो आगर एक्जाम में कोशन आ गए तो आपके लिए प्रॉलम है क्यों सर अमने क्यों नहीं पंद्रेया के लाव वेकेंसी आपकी आई थी यह अपने देख सकते हो लास्ट यह जा करके आप ठीक है तो भाई ऐसा कोई बच्चा नहीं और फिर दूसर नमबर यह पेपर भी इसका इजी होता है एस कंपेर टू SBI यह आई पियस से अगर देखा जाए तो पेपर का इसको छोड़ देगा यहां फिर यहां भी हो गया तो इसको छोड़ देगा यानिके दूलग क्याने का यह है कि मुश्क्री बच्चे क्या करते हैं कि SBI या आई पर पिपर करते हैं लेकिन आप लोगों को सर अगर बता दूमें तो एस कंपेर टू इस से वर्क लोड़ भी क मिल जाए कोई दिकर नहीं है सरा आवी मिले एसबी आई मिले या आई पिस मिले डेजन मैटर भाई या जोब मिल जाए ऐसा है या नहीं है एकसा ही है एकसा ही है ठीक है तो भाई उसके लिए आपको सर अगर मानलो सबसकरों कि अड़्डा 247 एक मास्तर चैनल ऐसा है जो पर क्लासिस देनी है जो बच्चे हमारे ऐसे हैं जो तैयारी कर रहे हैं और जो नहीं मिल पा रही है या फिर जो रिकॉर्ड वीडियो लिंक पढ़े हो पराने हो चुके हैं तो कुछ नहीं बच्चों के लिए नई अप्डेट के साथ में उनको कुश्चन्स दीजिए जिस सब में पास हो गया बस कंप्यूटर में रहा गया तो ऐसा आपके साथ नहुश हो पर आई, यह आपको ध्यान देना है बिसन्स दूप से कि मेरे साथ ऐसा नहो कि मैंने सब कुछ computer के अंदर math किया, reasoning किया, English किया जीए भी कर लिया और paper में मैं कही न कहीं कहां रहे गया computer में ऐसे कई सारे example हैं जो अच्छे इस video को देख रहे होंगे अगर ऐसा उनके साथ हुआ होगा तो उनको जरूर का value पता चल रहा होगा कि हाँ सर ये बुलकुल सही बात है कि ऐसा होता है तो सर ऐसा हो चुका है वो अलग मेंटर लेकिन अब आगे आपके साथ ऐसा नहूँ उसके लिए आप लोगों से में जरूर कोऊंगा कि हमारी जो ये classes ने computer की इन्हें आप लोग पर देखते रहे हैं ठीक है और जिन बच्चों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और bell icon प्रेस कर दिएगा जिससे कि आपको इसके नोट्व से मिलते रहे हैं अभी ये मेरा अपके पास जो लिंक मिलते रहेंगे इस तरह से YouTube पर आप लोग इसको देख सकते हो तो यहां पर जो सबसे पहले हम सबसे पहले जो classes start करेंगे वो आपके जो most questions है important questions जिससे आपका किस लेवर के question बनते हैं किस तरीके question आते ह एक्जाम में बैंकिंग एक्जाम हो देखो एक चीज़ खास बात और इसमें कि एसा ही नहीं है कि computer का section के वला आपका banking में ही आता है banking के अगर अलाव में बात करूं सर तो अभी भी एक मेरे पास बच्चे का request आया कि सर हमारा एक paper है किसी district court का paper है और वहां पर कोई clerk की vacancy है या computer operator की vacancy है वहां प्राया हुआ हुआ है तो सर वहां पर भी आपका यही से लिवस काम आता है जो मैं आपको यहां करा हुआ हुआ ठीक है या फिर इंसुरेंस है और थिक है वहाँ पर भी आपका computer का सेक्शन सेक्शन आता है तिक है या फिर इसके लाब haveously हो एक Th以上 भी इनक्रियों आया था थो और इसके लाब है और आप जाते हैं तो एसलसी हैं तो वहाँ भी आपको यह कोछन ऊपको इससे मिल जाते हैं ठीक है इसके लाब और आप जाते हैं तो कई सारे ऐसे एक्जाम है जहांपर जैसे आप करें टीचर अबना चाहते है कि आपको कंप्यूटर का कुछिण आए या ना आए ठीक है लेकिन फिर भी आपको AAAC आना चाहिए है मतलब यह certificate आपके पास होना भी चाहिए और इसका qualification आपके पास होना चाहिए banking के जितने भी exam होते हैं उन एक्जाम के अंदर यह triple c ठीक है का certificate मांगा जाता है और यह जो हमारा पूरा banking का syllabus है या फिर computer operator का syllabus है या फिर किसी भी exam में जितने भी exam में आपके computer जो fundamental आता है उसकी अंदर आपका triple c का ही exam आता है समलो आप बले वह आपका hardware हो बले आपका memory हो बले आपके वह operating system से question हो networking से हो ठीक है database हो टोड़ा में language हो number system हो कोई भी topic हो आपके जिसने भी आपके MS office है word, excel, powerpoint, internet, security वो सारे आपके यहां पर आपके cover होंगे ठीक है तो पहले हमें क्या करना है सारे questions को पढ़ना है questions को पढ़ना है, questions को समझना है और फिर हमें उसको आगे देखना है तो बाई GA पढ़ना है आप लोग math पढ़ना है इसे पढ़ते रहिए बाकी computer section में आप हमारे साथ proper तरीके से एक continuous way में आप इस वीडियो को देखते रहिएगा ठीक है sir तो आम मिलते हैं आपसे फिर next class में तरने बाद